हेलो एन वेलकम आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा स्टार्ट अप शो आवाज आंतुप्रेनिया जहां पर हमारी नजर होती है इंट्रिस्टिंग आइडियास पर और साथ ही देश के स्टार्ट अप ट्रेंड्स पर भी देखते हैं क्या है खास इस हफ़ते आपके लिए प्राइमरी हेल्थ केर सर्वसिस प्लाटफॉर्म हेल्थ शॉर की बिजनिस जर्नी लॉजिस्टिक इंडस्ट्री में दौड लगा रहा स्टार्ट अप ब्लाक बग की ग्रोथ स्टोरी और क्लीन एनरजी पर काम कर रहे देश के यंग इनुवेटर्स की जलक 130 करोड भारतियों तक बेसिक हेल्ट केर सुवधाएं पहुँचाना कोई आसान काम नहीं है लेकिन टेक्नोलोजी, डिजिटाइजेशन, इंटरनेट पेनेटरेशन और साथ ही न्यू एज आन्तुप्रेनियर्स इन सब को मिलाकर कुछ ऐसा कॉंबिनेशन बन रहा है जो नामुनकिन को मुम्किन कर रहा है हेल्थ केर में नए-नए कॉंसेप्ट के साथ ग्रहकों की समस्याओं को दूर करने वाला एक ऐसा ही नाम है हेल्थ अशौर वरुन गेरा के विजिन से बना ये वेंचर आज भारत ही नहीं बलकि ग्लोबल मारकेट में अपना जंडा लहराने की तैयारी में है क्या है इसकी खासियत यही बता रही है कल्पिता पारकर प्राइमरी हेल्थ केर में मौझूद कम्यों को पूरा करने के लिए 2011 में वरुन गेरा ने शुरू किया हेल्थ अशौर एक ऐसा हेल्थ केर प्लाटफॉर्म जो कॉर्परिट्स को बेसिक हेल्थ केर सर्विसेज मौःया करने से शुरू हुआ कोसे हल्थ के इतना स्पेशलाइज सेक्टर है कि इसमें हर एक चीज के लिए स्पेशलाइजेशन होती है देफोर फॉर कस्टमर उनको किसी छीज के लिए एक अलग स्पेशलाइज के पास जाना पड़ता है तो जाहे वह जीपी हो प्रेटिशन हो गानेकोलोजिस्ट हो उनको अगर एक्सर करा ना तो कुई अगा जगा जाना पड़ेगा सर्जरी जाना पड़ेगा तो इसके अले हेल्थ सेंटर से टाइब किये और नेटवर्क बनाया आज देश के तेरा सो शेहरों में साधे चार हजार मेडिगल नेटवर्क प्रोवाइडर्स के जरिये हेल्थ अशौर अपनी मौजूदगी बना चुका है लेकिन इतना काफी नहीं था जरूरत के वक्त इस पर कंपरी ने जोर दिया किसी भी कस्तमर को कोई बी स्पेशलाइजेशन चाहिए या फिर कॉमिनेशन और स्पेशलाइजेशन चाहिए किसी शेर में तो अगर आप भॉपाल में है अगर आपको यूजजी किड्नी फंक्शन टेस्ट, एक्सरे और गाइनेकोलोजिस और स्पेशलाइच को तो पिलर है टेक्नोलोजी है गोस्तमर को कैसे अकसे अकसिस रेल गा फिर राएगे थे पिलर हमारा है वहाँ हा प्रोडक्स सो अवरी कस beğ거든 को होती है तो third हमारा pillar हो गया, products के हम कौन-कौन से product कैसे कैसे बनाएंगे, कैसे market करेंगे फुचमर final हमारा जो pillar हुआ, वो हुआ sales Technology, network और product का seamlessly इस्तिमाल करने के लिए sales को मसबूर करना भी जरूरी था company की शुरुआत कम budget में हुई, इसलिए initially B2B से बाजार में कदम रखा गया और साथ ही medical services को back करते insurance product को साथ में जोड़ा गया आज insurance और corporates के बड़े बड़े नाम Health Assure के साथ जुड़े है sales को लाने के लिए अलग लग channels use होते हैं हमारे जो currently sales channel जो use हो रहे हैं एक हो गया आपका corporates, एक हो गया insurance third हो गया हमारा B2B2C and finally it's B2C so हम sales channel में in the insurance market हम almost सबी insurance के साथ काम करते हैं जैसे Max Bupa हो गया, Cigna, Apollo Munich, Reli Gear, Aditya Birla Health so more or less सबी insurance से काम करते हैं corporates में भी हम काफी corporates से काम करते हैं जैसे Pearson's, Yahoo, Deloitte, Deutsche, L'Oreal primary healthcare platform पर insurance product को जोडने की पहल को शुरुवाती दौर में मिला जूला response मिला, लेकिन कंपनी ने भारतिय मार्केट में पहली बार insurance के traditional concept में बदलावला कर नए प्रुड़क रहकों को मुहया करवाए सुर्पेटर हैं यह एक संदोखर्ड नहीं उन्वेसिट case इन्षूरर्स प्रेश जब फॉर्लै जब कि यह काफि Millsan में कि अंडू मैं थिए ऑप खीज कांदूर्स सब्क्राइब का लाया लाँ एक संदोख ऑदकूर्स इसको इसको कि समयर शुक् HTTP बना सकते हैं तो हमने काफी insurance companies के साथ जाके बाते की और हमने इसे टायाप कर लिया है So now we have finally launched OPD, which is day-to-day care insurance products पिछले 9 सालों में ग्राकों को बहतरीन service offer करने के लिए Health Assure के platform पर कई नई services और product जोड़े गए इसमें से एक है चेली डॉक्टर कंसिल्टेशन चार साल पहले शुरू हुई इस service का फाइदा देश के किसी भी कोने में बैठा ग्राहक उठा सकता है Company के पास फिलहाल 70 डॉक्टर की टीम है जो 20 से 25 हजार consultation रोजाना करती है अब बढ़ती डिमांड को पूरा करने के लिए company capacity बढ़ाने जा रही है यह एक वैसा मोडल है जिसमें हम मोबाइल के ओपर टेली डॉक्टर कंसलटेशन य यविडियो कंसलटेशन भी गरते हैं जो विडियो कंसलटेशन में यह कि हम सामने वाला जो patient के कंडिशन भी देख पाएंगे एधे डॉक्टर हम लोग दो-तीन चीजों में ज्यादा बिलीव करते हैं, एक यह है कि जो पेशेंट के पाद सिम्टम्स क्या है और दूतरा जीसी विच इस काल जनरल कंडिशन, तो पेशेंट की जनरल कंडिशन हों वीडियो के थू दिख सकती है, या तो एक्स्टेइन करें से B2C तक बढ़ाने में मदद मिली, लेकिन इसके अपने चालेंजिस भी है, जो हेल्थ एशोर की टीम ने बखू भी निभाए हैं, पहले तो उनको कुछ पता नहीं रहता है, तो हमको वो अवेर्नेस प्रेड करना पड़ता है कि किस तरह से और किस चीज के लिए कौन सा इ किस चीज के लिए करना पड़ता है किस तरह से और उनकी जो जरूरी होती है वो बहुत बिन्न होती है, वो बहुत डिफरेंस होती है उसमें, कोई प्री पैकेज नहीं होता है कमपनी की position और मजबूत बनाने और healthcare ecosystem बनाने पर focus करते हुए, कमपनी अब आगे acquisition का रासा अपनाएगी I think one of course is, you know, how do you make health more engaging, तो एक तो अपका content हो गया, तो चाहे आप बिमार हैं के नहीं है, आप content हर वक्त हरोस पड़ते हैं, तो एक तो content हो गया, how can we generate more content, जिसमें कास्टमार इंगेजमेंट बढ़ती रहे, second हो गया, fitness, third is nutrition, and the fourth one would be analytics or some kind of software company, जो इस space में हैं, जिससे हम plug-in कर के थोड़ा और अपनी capabilities बढ़ा से अब तक 9 million ग्राहकों को serve कर चुके health assure ने अब इस साल 5 million ग्राहकों तक पहुच बनाने का target बनाया है, इस unique business model पर निवेशक भी दाव लगा रहे है, the HR fund से 1 million dollar की funding मिलने के बाद, कंपनी ने पिछली सार bloom venture से 2.5 million dollar की series A funding जुटाई है, भ कंपनी अब अपने operations UAE में शुरू कर रही है और आगे फारीस market पर नज़र रहेगी, घल्पिधा पारकर मुंबई यहां लेंगी एक छोटा break लेकिन break के बाद एक दिल्चस्प चर्चा होगी, Black Buck के co-founder चानक के हरिदय से आप बने रहे हैं, CNBC आवाज के साथ वेलकुम बैक, आप देख रहे हैं आवाज आंतुप्रेनिया, चार लाग पार्टनर ट्रक्स के साथ देश का largest trucking network बना है Logistics Startup Black Buck, कंपनी की robust technology platform, shippers और truckers के बीच एक भरोसे मन नाम साबित हुआ है Company की इस तेज ग्रोथ को बरकरार रखने के लिए अब आगे की strategy क्या रहेगी इसी पर आज हम focus कर रहे हैं और बंगलूरू से Black Buck के co-founder चानक के हरिदय मेरे साथ जुड़ गया है चानक के स्वागत है आपका CNBC आवाज पर मेरा सबसे पहला सवाल आपसे यही है कि देखें दो महीने हो चुके हैं Fastag को launch हुए और यह एक नई technology है जो सरकार काफी aggressively push कर रही है उसका response आपके business के लिए कैसा रहा है Has life become easier thanks to Fastag? तो government ने December में Fastag mandatory कर दिया था passenger और commercial records दोनों के लिए मेरा मानना है कि यह जो decision लिया है government काफी सही दिशा में है बिलकुल सही दिशा में है अगर आप देखें Fastag के पहले trucks अपने देश में बहुत time spent करती थी अपना बहुत time waste करती थी अपना tolls पे वहाँ पे पूरा transaction manually होता था cash के थूरू होता था Fastag के आने के बाद trucks का movement in tolls से बहुत ही आसान हो गया है trucks को wait करना बहुत कम हो गया है और इस के कारण उनकी kilometers जो टगाड़ियां चल रही है महिने में वो 20 से 30% बढ़ गई है Fastag में आज के दिन अगर आप पूरे commercial vehicle देखें देश में 30% trucks हमारे platform से अपना Fastag recharge करती है online और यह हमने product इतना आसान बनाया है truck owners के लिए इतना simple बनाया है कि वो आके एक click में अपना recharge कर सकती है और आराम से tolls के थूरू आराम से निकल सकती है बिना कोई रुकावट के देश में अगर आप देखें BlackBuck के platform में आज की दिन एक million से जादा fleet owner रहे यानि 10 लाग से जादा fleet owner हमारे platform पे आ चुके हैं इस देश में 20 से 30 लाग fleet owner truck owner रहते हैं पूरे देश में जो truck चलाते हैं उसका 30% हमारे platform पे आ चुक है हमारे platform पे ट्रांजाइट करता है और इससे हमारे business में हमारे freight business हमारे fueling business हमारे दूसरे insurance tires सब business पे बहुत impact पढ़ा है लाग बग जब शुरुआत हुआ था तब लोग ये कहते थे कि देखे truck owners, fleet operators पर आप technology थोप नहीं सकते इनका business करने का तौर तरीका अलग होता है लेकिन वहाँ पर आप लोगों ने खुद transition लाया और अब जब सरकार खुद कह रहे हैं कि आपने fast stack लेना है तो आपके business में किस तरह की growth देखने को मिलेगी वो आकड़ा अगर आप मुझे बता सके आप कह रहे हैं आपके platform पे 30% लोग जुड रहे हैं लेकिन यहां से आगे किस तरह की growth, scalability की आप उमीद कर रहे हैं हमारा मानना है कि यहां से हम और 10 लाक और truck owners को हमारे platform पे ला सकते हैं फिर हमारे पूरे platform पे इंडिया की भारत की 50% truck owner हम चाहते हैं कि black bug से जुड़े fast track platform से और fast track के बाद हमसे freight भी लें, हमसे orders भी लें, हमसे fueling भी करवाएं, हमसे insurance भी लें, हमसे tires भी लें हम चाहते हैं कि truck owner हमारे platform से, एक ही platform से सारी सुविधाई ले सके चानल के मुझे यह बताईए कि आप लोग prioritize कैसे करते हैं कि किसको जाधा focus में रखना है, आपके लिए shippers को match करना fleet operators से, यह complex है तो इसमें prioritization किसको मिलता है, truck owner को मिलता है या फिर जिसको product एक जगा से दूसरे जगा ले जाना है उसको मिलता है देखिए हर्चाता हमारा platform जो है, यह marketplace platform है इसका मतलब हम जोड़ना चाहते है shippers, जो corporates या SMEs है, जो अपने सामान को truckों में भेजना चाहते है उनको हम जोड़ते है truck owners के साथ तो marketplace platform हमेशा एक fair platform होता है इस पे हम नहीं एक तरफ जादा bias हो सकते हैं नहीं दूसरे तरफ हो सकते हैं हमारा मानना है कि हमें एक ऐसा technology platform बनाना है जहां पे truck owner आ सकें, जहां पे shippers यानि की SMEs और corporates आ सकें और आपस में मिलके सही price पे, सही time पे दोनों match हो सकें एक दूसरे के साथ और यही efficiency जो हम industry में ला सकते हैं आज के दिन अगर आप देखें कि technology platform सिर्फ black buck के पास ही ऐसा बाकि पूरे market में, offline चलता है, यह पूरा phone calls पे होता है, पूरा manually होता है और जब भी आप इतने बड़े industry को phone call और manually करने का try करेंगे उसमें हमेशा inefficiencies आ जाती है यानि कि गारियों को जाधा time लगता है order मिलने में एसमेश और corporate को जाधा time लगता है गारियां मिलने में और जो भी pricing discovery होता है, यानि सही price, सही rate, सही भाव market का वो दोनों को नहीं मिल पाता है तो हमारा मानना है कि एक ऐसा technology platform हम बनाना चाहेंगे जहाँ पर पूरी supply हमारे platform पर आजाए, पूरे truck उनल हमारे platform पर आए पूरे SME तोर corporate हमारे platform पर आए और इनका matching हम बिलकुल fair तरीके से, बिलकुल सही तरीके से कर पाएं कि उन्हें सही time पर भी orders मिल जाएं, सही time पर गाडियां मिल जाएं और दोनों को सही भाव मिल जाए market का पिछली बारी जब आप से बात हुई थी, आपने कहा था एक challenge है कि दूर दराज के जो शहर है, especially tier 3 जोसे हम कहते हैं वहाँ पर एक तो technology adoption rates थोड़े से फीके हैं penetration भी उतना नहीं था, लेकिन वहाँ से काफी progress देखने को मिली है क्योंकि internet penetration बड़ा है क्या वहाँ से अब business में growth देखने को मिल रही है और आपके लिए फिर growth avenues क्या tier 3 वाले markets ही रहेंगे at this point in time? देखे, fast track जब online गया है, जब mandatory हो गया है जो पहली बार online banking कर रहे है तो उन्हें UPI सिखाना, उन्हें internet banking सिखाना इसका भी दायत्व हमारे उपर है और हमारा जो हमारी कोशिश है कि ये सारे truck owners के पास हम जाकि इनको हमारे platform पे लाएं हमारे आगे का भी जो growth आप जैसे पूछ रहेते हैं का भी growth ये tier 3, tier 4 cities से ही आएगा, ये गाउं से ही आएगा आज के दिन हमारा presence 500 district में हैं इंडिया के करीब से करीब 20,000 गाउं में हैं इंडिया के और ये हम और भी जादा intensify करेंगे और जादा अंदर जाएंगे ये truck owners को platform पे लाएंगे इनको educate करना, इनको technology पे लाना हाँ, ये मुश्किल है लेकिन इंडिया में जो अभी आप देख रहे हो ये digital इंडिया का wave है ये भी बहुत strong है, ये भी हर जगा फैल चुका है अच्छा इस penetration को बढ़ाने के लिए क्या आप लोगों को additional पैसा खर्च करना पड़ेगा क्योंकि आपने बड़े-बड़े निवेशकों को onboard किया, आपके पिछले round में Axle ने तो participate किया ही, सिकोया, Goldman Sachs चैसे नाम भी आपके साथ आकर जुड़े थे मुझे ये बताईए, इस समय जो आपके पास funds है, उसका इस्तमाल किस चीज के लिए हो रहा है penetration के लिए जादा हो रहा है, या फिर आपके जो platform पर अलग-अलग apps है, अलग-अलग avenues है truckers और fleet operators को और सहूलिय देने के लिए उसमें जादा पैसा खर्च कर रहे है तो हमने पिछले साल ही एक काफी बड़ा investment round raise किया था, 1500 million dollar का round raise किया था तो ये जो round है, ये हम पूरी तरह से इस्तमाल कर रहे हैं technology में invest करने के लिए technology यानि हमारे जो apps हैं, हमारे जो supply site पे यानि truck owners के पास जो app है हमारे जो corporates के पास app है, हमारे जो SME shippers के पास app है, हमारे drug drivers के पास जो app है इसको और improve करने के लिए, इसमें और features आने के लिए, इसको और अच्छा बनाने के लिए इस पे अभी पूरा हमारा focus funds का है कि technology को कैसे और improve करें चानर के ये बताईए, इसमें जब आप लोगों के revenues पर मैं नज़र डाल रही हूँ, आपने FI 18 के जो reported figures है करीब 135 million dollar की कमाई की है इस कमाई का सबसे large chunk किस particular avenue से आ रहा है क्योंकि आपके अलग-अलग apps है जैसे आपने खुद कहा कि corporates के लिए कलग सुविधा है, आपका boss app है जो fast tag के लिए है, आपका fleet operators, truckers के लिए individual apps है तो maximum revenue का हिस्सा कहां पर आ रहा है और क्या drive करने वाला है इस revenue को going forward? देखिए हमारे दो primary avenues हैं revenue के लिए, सबसे पहला तो हमारा freight platform है, जहां पर जैसे मैंने आपको बताया, truck owners को हम लोग shippers की साथ मिलाते हैं, उनको जोडते हैं और ensure करते हैं कि shippers को गारिया टाइम पर मिले और truck owners को orders टाइम पर मिले, तो यह जो हमारा freight जिसको हम बोलते हैं, वो जो freight platform है, उससे हमारा सबसे जादा भागेदार है हमारे revenue का दूसरा fast track, fast track क्योंकि mandatory हो गया है, तो हमारे साथ जो truck owners जुड़े हैं, वो बहुत तेजी से जुड़े हैं, लास्त तीन से चार महिनों में तो वो सबसे बड़ा freight के बाद हमारा दूसरा भागेदार रहेगा, तो वो fast track ही रहेगा आगे चाते हुए, fast track से हमारा revenue बढ़ता रहेगा, हमारा अभी goal है कि 30% हमारे platform से हो रहा है, इसको हम 50-60% ले जाना चाते हैं और ये जो fleet owners हमारे platform पे fast track से जुड़ रहेगा, इनको भी हम लोग freight में कैसे ला सकें, इनको हम लोग अपने SME shippers के साथ कैसे जोड़ सकें, हमारे corporate shippers के साथ कैसे जोड़ सकें, उस पे भी काम चलता रहेगा, तो freight fast track दूनों पे काफी काम रहेगा अगले एक से दो साल में और growth वहीं से आएगा. और ये जो fast tag आप कह रहे हैं, आपका target है 50% लोगों को on board करना, याने कि 20% की कम से कम आप growth expect कर रहे हैं, will it help you achieve profitability चानक क्या, क्या उसके बारे में आप लोग इस समय सोच रहे हैं? देखिया, as a company हमारा मानना है कि valuation से important value है, हम कितना value create कर रहे हैं देश की economy के लिए, हम कितना value create कर रहे हैं हमारे truck owners के लिए, कितना value create कर रहे हमारे shippers के लिए, तो profitability पे definitely जितने हम trucks जोड़ें, जितना scale करेंगे, जितने ज़्यादा market share होगा हमारा, उतना हम अपना profitability improve कर सकते profitability का key, अगर आप देखेंगे key component क्या है freight में, तो वो है कि कितनी kilometers चलती हैं गारिया हमारे platform पे, तो हमारे पास जितना demand होगा, जितना supply होगा, जितने shippers होगे, जितने truck owners होगे, हमारे पास उतनी ability होगी कि गारियों को जादा kilometers चला सके, और जितना जादा kilometers चलाएंगे, उत करने के लिए हाँ से आगे की black buck की growth story पर all the very best, चलिए इसी mode पर हम लेंगे एक छोटा सा break लेकिन आप बने रहेगा, CNBC आवास के साथ Tata Trusts और Social Alpha की Social Alpha Energy Challenge 2.0 हाल ही में दिल्ली में हुआ, इस प्रोग्राम का उदेश है disruptive, innovative और impactful technology blueprints और prototypes की तलाश, इसमें शामिल कुछ young entrepreneur से बातचीत की, मेरे सहयोगी हर्श बर्माने Solar panel के जहां धेरो फायदे हैं, वही कुछ नुकसान भी है, जैसे कि सबसे बड़ा नुकसान है, हर साल करीब 5-4 अरब लीटर पानी की बर्बादी इन solar panel की साफसफाई में होती है इसी पानी की बर्बादी को रोकने के लिए हमारे देश के startup अपने अपनी तरीके से efforts दे रहे हैं अपना जो product है, वाटरलेस क्लीनिक सिस्टम है और जो रोबोटिक है, तो हमारे सिस्टम में हम बिल्कुल पानी का यूज कर रहे हैं तो अपने सिस्टम का यूज है कि हम लोग विदाउट वोटर क्लीन कर रहे हैं एक बात और सेकंडली हम लोग इसमें दो वाराइटी दे रहे हैं कस्टमर्स को तो पहला वाराइटी है कि वो समय ओत्रमेटिक है जिसमें कि आप लेकर उसको मैनुली शिफ्ट कर सकते एक रो से दुसरे रोल में और सेकंड वर्शन फुली ओटमाइटिक है जिसमें कि आप अपने अप से अफिर अपने डेक्स्टॉप अप्लिकेशन से उसको कंट्रल कर सकते हैं तो इसमें और एक फीचर है यह कि आपको कोई भी स्रुक्शनल चिंज नहीं करना पड़ेगा तो आप अशनी लेकर उसको पैनल के अऊपर रख सकते हो और आप क्लिनिंग स्रुक्त कर सकते हैं तो अगर इसको लाइफ की बात की जाए और कीमत की बात की जाए तो यह मार्किट से ज़्यादा आपका किफायती है तो यह हम बहुत सरुविक है उसके बात पता चला है कि एक एंड इसके साथ आप से लेंगे इजासत आपको हमारा शो कैसा लगा यह हमें जरूर बताएं आप से अगले हफ़ते मुलाकात होगी कुछ और दमदार आइडियास के साथ Namaskar and take care